नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। बॉलीवुड के फर्जी बादशाह, ये नकली किंग Shahrukh Khan के बेटे Aryan Khan के ड्रग केस में एक फिल्मी ट्विस्ट आया है। फिल्मी ट्विस्ट इसलिए क्योंकि अक्सर ही हिंदी फिल्मों में आप देखते होंगे कि जब किसी रसूखदार विलन के खिलाफ कोई सच्चा गवाह खड़ा होता है तो मालूम चलता है कि उसके ऊपर कुछ दबाव दी जाती है, कुछ ऐसा होता है कि गवाही पलट जाता है, जो बातें वो पहले कबूल चुका है उससे वो पलटी मार देता है, मतलब यू टर्न ले लेता है। आर्यन के केस में ऐसा ही हुआ है क्योंकि एनसीबी का गवाह नंबर 1 उसने यू टर्न ले लिया है, वो रोग हो गया है और दरअसल उसने एक एफिडेविट सामने लाकर पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। ये आरोप लगाया है कि ये जो Sameer Wakhende, जिसको पूरी दुनिया हीरो मान रही है, वो दरअसल Aryan Khan को इसलिए पकड़ा क्योंकि वो वसूली करना चाह रहा था, करोड़ों की डील हो रही थी। क्या क्या डिटेल्स है ये मैं आपको आगे बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि इसमें कितनी सच्चाई है और कितना ये गलत है। लेकिन इससे पहले ये भी समझना जरूरी है कि एनसीबी की ओर से ये दावा किया गया है, ये सारी कहानी का जो जड़ है वो खबर ये है कि एनसीबी के पास इस बात के अब सबूत मिल गए हैं कि आर्यन और उसकी जो मित्र मंडली है, इन लोगों ने डार्क नेट के जरिए ड्रग्स की खरीदारी की है। जो ड्रग्स विदेश से हिंदुस्तान आए, जिस तरह से एमडीएमए, एस्टेसीज के टैबलेट्स, ये दरअसल डार्क वेब के जरिए, डार्क नेट के जरिए इसे खरीदारी की गई है और इसमें क्रिप्टो करेंसी का इस्तेमाल हुआ है। इसके सबूत एनसीबी के पास मिल गए हैं, ऐसी खबरें आ रही है। और ये खबर आई नहीं कि एक एफिडेविट आ जाता है जो एनसीबी का गवाह नंबर 1 है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इन आरोपों के ऊपर हम आएंगे, लेकिन यह समझना जरूरी है कि ये जो आरोप लगाए जा रहे हैं इसे एक मिनट के लिए सच मान भी लिया जा सकता था। लेकिन जिस हिसाब से जब से ये Shahrukh Khan का बेटा एनसीबी के शिकंजे में आया है, तब से लगातार कभी कोई महाराष्ट्र का मंत्री, तो महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर, तो पता नहीं कौन कौन से कांग्रेस के लीडर्स, ये तमाम लोग इस बात के ऊपर आमदा हैं, इस बात को प्रूव करने में जुटे हुए हैं कि उसको फंसाया जा रहा है, उसको टारगेट पे लिया जा रहा है। वो एक मुसलमान है, वो एक खान है, उसके नाम के पीछे खान लिखा हुआ है, इसलिए मोदी सरकार इसको टारगेट कर रही है। तो इसके लिए कभी Sameer Wakhende की सिस्टर का नाम घसीटा जाता है, तो उनकी कभी वाइफ का नाम लिया जाता है, कभी मदर के ऊपर लांछन लगाया जाता है, कभी फादर को घसीटा जाता है, और Sameer Wakhende के ऊपर यह आरोप लगाया जाता है कि वो दुबई और मालदीव में ये ड्रग पेडलर से उगाही का काम करते हैं। खैर, इन सारे सवालों का जवाब तो Sameer Wakhende ने दे दिया, लेकिन ये जो एफिडेविट, ये जो नया विस्फोट हुआ है, कई टेलीविजन चैनलों में इसे दिखाया जा रहा है कि ये बहुत बड़ा ट्विस्ट आ गया है, बहुत सारी चीजें हो गई है। ये बहुत ही नॉर्मल सी बात है हिंदुस्तान के कोर्ट्स में। बहुत सारे केसेस में जो गवाह होते हैं वो पलट जाते हैं। किस लिए पलटते हैं वो कहानी तो बाद में पता चलता है, लेकिन ये कोई नई बात नहीं है कि किसी इंपॉर्टेंट केस में कोई गवाह पलट गया हो। लेकिन ये जो पलटी जो उसने मारी है, वो पलटी मारने का जो तरीका है वो बड़ा ही अजीबोगरीब सा लग रहा है। आप देखिए, ये जो एफिडेविट हमारे पास है, ये हमारे हाथ में उसके एफिडेविट के कुछ पन्ने हैं, बाकायदा अंग्रेजी में लिखा हुआ है। बॉडीगार्ड ने ज़रूर कोई लीगल मदद ली होगी, उसका अधिकार है। मतलब ये कि कोई बड़े वकीलों के ग्रुप ने, कोई लीगल माइंड ने इस पूरे एफिडेविट को तैयार किया होगा। एक एक शब्द, एक एक वाक्य, एक एक चीज कानून के, इसको कह सकते हैं कि आईने में उसको परखा किस तरह से जाएगा, कोर्ट में किस तरह से इस पर बहस होगी, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये तमाम आरोप लगाए गए हैं। क्या आरोप लगे हैं? आरोप ये लगाया गया है कि भाई ये जो Sameer Wakhende है वो एक डील करना चाह रहा था, वो वसूली करना चाह रहा था, इसलिए उसने Aryan khan को पकड़ लिया। किरण गोसावी किसी सैम डिसूजा के जरिए Shahrukh Khan की मैनेजर पूजा डडलानी से 25 करोड़ रुपए लेने की बात कर रहे थे और आखिर में 18 करोड़ रुपए में सेटल करने के लिए किरण गोसावी राजी हो गया था। किरण ने आगे बातचीत में कहा कि इस 18 करोड़ में से 8 करोड़ एनसीबी के जोनल डायरेक्टर Sameer Wakhende को देना है। हालांकि बाद में पूजा डडलानी फोन नहीं उठा रही थी, इस बात का भी एफिडेविट में जिक्र किया गया है। मतलब ये कि जो पूजा डडलानी ये दरअसल Shahrukh Khan की मैनेजर है, उससे ये बातचीत ये गोसावी और सैम डिसूजा नाम का कोई शख्स है वो कर रहा था, ये डीलिंग चल रही थी 25 करोड़ रुपए की, जो 18 करोड़ रुपए में फिर वो जाकर के वो सेटल हो गया। अब सवाल तो ये उठता है कि जब डील सेटल हो गया था 18 करोड़ रुपए में, 8 करोड़ वो Sameer Wakhende को भी मिलना था। ये एफिडेविट, ये जो आरोप लगा रहे हैं, जो आरोपी हैं, वो सारी कुछ बता रहे हैं। जब डील हो ही चुकी थी तो फिर वो गिरफ्तार कैसे हो गया? फिर Sameer Wakhende ने उसे क्यों पकड़ लिया? और ये बेटे के लिए 25 करोड़ रुपए देना Shahrukh Khan के लिए तो कोई हाथ के मैल के बराबर है। वो तो छींक देगा तो अब 25 करोड़ रुपए ऐसे निकल जाएंगे। ये तो कोई बहुत बड़ी बात थी नहीं। अगर डील 18 में हो चुकी थी तो उसके बाद पूजा डडलानी ने फोन उठाना क्यों बंद कर दिया? मतलब डील फेल हो गई या क्या हो गया? ये बातें इस एफिडेविट से तो क्लियर नहीं हो रही हैं। अब सवाल यह है कि जो दूसरा आरोप प्रभाकर का यह भी कहना है, ये prabhakar sail ये दरअसल बॉडीगार्ड है, कि क्रूज में एनसीबी की रेड के बाद नीली मर्सिडीज में Shahrukh Khan की मैनेजर पूजा डडलानी, किरण गोसावी और सैम डिसूजा के बीच 15 मिनट तक बातचीत हुई। ये दावा है ये एफिडेविट में बाकायदा, और ये सारी चीजें पुष्टि, ये जांच का विषय आ गया। कहां मुलाकात हुई, सीसीटीवी फुटेज होगा उसका। अगर Shahrukh Khan के घर से कोई गाड़ी निकल रही है जो वाइट मर्सिडीज है तो वो तो कहीं ना कहीं रेड लाइट पे गई होगी। आपने देखा नहीं किस तरीके से ये सचिन वाजे कहां कहां गाड़ी बदल रहा था, किस किस तरीके से जा रहा था, हर जगह के सीसीटीवी फुटेज मिल जाते हैं, सबके डिजिटल इम्प्रिंट होते हैं कि कौन कहां किस वक्त कहां था। अगर इन बातों में सच्चाई है तो इसका बिल्कुल जांच से पता चल जाएगा। लेकिन सवाल कुछ और भी है। इस आरोपी ने एक और बहुत बड़ी बात कह दी। इसने बताया कि उसे पंच विटनेस बनाने के लिए Sameer Wakhende और एनसीबी के अधिकारी ने करीब 9 से 10 पेज पर उसका साइन लिया जो ब्लैंक पेज थे। अब सवाल तो ये पूछना लाजमी, भाई आपने ब्लैंक पेज पे ही क्यों साइन कर दिया? इसके लिए कोई दबाव आपको दिया नहीं गया, आपने ये काम आखिर किया क्यों? और अब आप कह रहे हो कि आपसे जबरदस्ती कराएंगे तो उसका भी कोई प्रूफ होगा। आप ये प्रूफ बना ले रहे हो कि वो फोन से बातचीत हो रही है, अंदर की तस्वीर आप ले रहे हो, अंदर की कहानी सुन रहे हो, सब कुछ आपको समझ में आ रहा है, और आप ये कह रहे हो कि Sameer Wakhende ने कहा कि भाई हमें ये ब्लैंक के ऊपर ही साइन कर दो। अब इसके इन सारी चीज़ों के तो आपको सबूत देने होंगे। अगर सबूत नहीं होगा तो एनसीबी कह रही है कि इन लोगों के इसके ऊपर भी कार्रवाई की जाएगी। ये जो गवाह जो पलटी मार चुका है इसके ऊपर जवाब भी दिया जाएगा। एनसीबी की तरफ से साफ साफ Sameer Wakhende ने कह दिया है कि जो आरोप लगाए जा रहे हैं दरअसल ये किसी बहुत बड़े खेल का ये एक जिसको कह सकते हैं कि ट्रेलर है। अब ये सारी चीजें हो रही हैं, इसका क्या मतलब है? मतलब बिल्कुल साफ है कि जहां सरकार, जहां का मंत्री, जहां की पूरा का पूरा सिस्टम एक ड्रग के केस में फंसे आरोपी को बचाने के लिए सामने आ जाए, जो जांच की प्रक्रिया में हर जगह लंगी मारने का काम करना शुरू कर दे, अवरोध उत्पन्न करना शुरू कर दे, तो वैसे माहौल में इस तरह की चीजें तो होंगी। गवाह भी पलटेगा, अभी तो एक पलटा है, कल और पलटेगा। और ये जो गोसावी, किरण गोसावी है, वो लापता है, पता नहीं है भी या नहीं है, किसी को उसके बारे में जानकारी नहीं। वो कहां, जब से वो नजर आया उस सेल्फी लेते हुए, तब से वो गायब है। और अचानक से ये बातें सारी चीजें हो रही हैं। तो इसमें ये जो किरण गोसावी जब सामने आएगा तो उससे सही सही बात का पता चलेगा। क्या ये शख्स, ये जो प्रभाकर नाम का व्यक्ति है, ये जो एफिडेविट दिया है वो भी किसी दबाव में दिया है, ये भी जांच का विषय होना चाहिए। अगर ये सारी बातें उसको ये पहले से मालूम थी, इसने पहले क्यों नहीं बताया? इतने दिनों तक वो चुप क्यों रहा? और इसमें जो सबसे बड़ा कंट्राडिक्शन है कि अगर Aryan Khan को पकड़ा ही इस चीज के लिए गया था कि Sameer Wakhende वो वसूली कर सकें, तो डील तो हो गई थी। डील होने के बाद फिर भी Aryan Khan को जेल में क्यों डाला गया, क्यों उस पर कार्रवाई की गई? कई सारे सवाल हैं, इसके ऊपर जांच होनी भी चाहिए और यह भी होना चाहिए कि किस तरीके से कोई एक शख्स, कोई सरकारी इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर Sameer Wakhende जैसा ईमानदार शख्स जो सीधे सीधे ड्रग माफिया के कलेजे पे चढ़ के उसे चुनौती दे रहा हो, उसको प्रताड़ित करने के लिए आपने कौन कौन से तरकीब आपने नहीं अपनाया, कौन कौन से आरोप उसके ऊपर नहीं लगाए गए। कभी आप उसको बीजेपी का स्टूज बताते हो, कभी आप कहते हो कि भाई ये वसूली का धंधा करता है, ये दुबई में वसूली कर रहा था, ये मालदीव में वसूली कर रहा था, इन सब चीज़ों से नहीं मन भरता है, आप उसकी बहन को ड्रैग कर लेते हो। और अब जब सब चीज़ बिल्कुल फेल हो गया तब आपने एक और नया आरोप लगाया है। ये दावा है, ये जो एफिडेविट है, ये दरअसल ये प्रभाकर का दावा है। इस दावे की सच्चाई क्या है ये पता लगाना अब एनसीबी का भी काम है, पुलिस का भी काम है और सेंट्रल एजेंसियों का भी काम है, क्योंकि ये मसला अब धीरे धीरे विकराल होता चला जा रहा है और हमारी नज़र लगातार इस खबर पे बनी हुई है। आप देखते रहिए Capital TV, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।